हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kuhad, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही प्यारा सा Ladies Scarf बनाकर लाई हूँ। आज मैं आपको ये स्कार्फ बनाना सिखाऊंगी कि ये कैसे बनाया गया है। ये स्कार्फ बनाने में बहुत ही आसान है, इसे न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं और ये स्कार्फ पहनने में बहुत ही कंफर्टेबल है। इसे आप गर्ल्स या लेडीज़ किसी के लिए भी बना सकती हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए मैंने ये तीन प्लाई वाली ऊन ली है और इसमें मैंने नौ नंबर की सिलाई यूज की है। अब यहाँ पर मैंने 82 यानी बयासी फंदे डाले हुए हैं। अगर आप भी तीन प्लाई वाली ऊन से ये स्कार्फ बनाना चाहती हैं तो नौ नंबर की सिलाई ले लीजिए और इसमें 82 यानी बयासी फंदे डाल लीजिए। और अगर आपकी ऊन इस तरह से देखिए नॉर्मल वाली है जिसमें तीन तार अलग-अलग नहीं होते हैं, ऐसे वाली आपकी नॉर्मल ऊन हो तो आप इसमें 10 नंबर की सिलाई ले लीजिए और छियासी से अट्ठासी फंदे आप इसमें डाल लीजिए। अब ये देखिए यहाँ पर फंदे डालने के बाद सीधी साइड से भी उल्टी और उल्टी साइड से भी उल्टी सिलाइयाँ बनाते हुए मैंने ये सात सिलाइयाँ कंप्लीट की हैं। आठवीं सिलाई है और इसकी ये उल्टी साइड है। तो यहाँ से इसमें हम अपना ये सेकंड कलर ज्वाइंट करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सेकंड कलर हमने आठवीं सिलाई पर ज्वाइंट किया है और इस तरह से धागा अपनी तरफ करके पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बुन लेंगे। तो ये देखिए उल्टी साइड से सिलाई को मैंने बिल्कुल उल्टा उल्टा बना लिया है। आप इसे एक कलर में भी बना सकती हैं, डबल कलर या मल्टी कलर में भी बना सकती हैं। अब सीधी साइड से हम पूरी सिलाई को सीधा सीधा बनाएंगे। ये हमने सिर्फ सीधी उल्टी सिलाइयों से ही बनाया है। तो अब मैं इस सिलाई को पूरा सीधा सीधा बुन दूंगी, फिर उल्टी साइड से सिलाई उल्टी और फिर सीधी साइड से सिलाई सीधी। तो चार सिलाइयाँ इसमें हम इसी तरह से ये सीधी उल्टी कंप्लीट करेंगे। तो ये दूसरी सिलाई है, ऐसे ही हम दो सिलाइयाँ और बुन लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ इसमें मैंने ये सीधी उल्टी बना ली हैं। आप इसमें ये छह सिलाइयाँ भी बना सकती हैं। मैंने यहाँ पर ये चार सिलाइयाँ बना ली हैं। इसमें हम ये वाला जो कलर है इससे बनाएंगे। तो पूरी सिलाई हम इस कलर से उल्टी उल्टी बनाएंगे। जब हमने ये वाला कलर लगाया है तो उल्टी और सीधी बनाई है, लेकिन इस कलर से हम दोनों तरफ से सिलाइयों को उल्टा उल्टा बुन लेंगे। तो आप उल्टी साइड से भी इसी तरह से धागा अपनी तरफ करके सिलाई को उल्टा बुन दीजिए, फिर सीधी साइड से भी धागे को अपनी तरफ करके उल्टा उल्टा बुन लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से दो सिलाइयां मैंने ये उल्टी उल्टी बुन ली हैं। दो सिलाइयों में इस तरह से ये एक लाइन आ गई है।
अब इसमें मैं चार सिलाइयाँ और इसी कलर से उल्टी उल्टी बनाऊंगी। तो जैसे ये वाली लाइन आई है ऐसी ही यहाँ पर हमारी तीन लाइनें आ जाएंगी। फिर से हम अपना ये वाला कलर लेंगे और चार सिलाइयाँ उल्टी और सीधी बनाएंगे। तो इस तरह से हमारा ये प्लेन बुना जाएगा। तो अब हम ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे। छह सिलाई इस वाले कलर की बनाएंगे, फिर चार सिलाइयाँ इस कलर की, फिर से छह सिलाइयाँ इस कलर की। तो इसकी हमें जो लेंथ बनानी है वो छः से सवा छः इंच तक बना के तैयार करनी है। फिर उसके बाद इसमें हम चार जगह फली डालकर फंदे घटाएंगे। तो आप भी इसे जो है इसी तरह से चार सिलाई सीधी उल्टी और छः सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुनते जाइए और इसे छः से सवा छः इंच तक बुन लीजिए। तो मैं इसकी लेंथ पूरी कर लेती हूँ, फिर आपको इसमें घटाई करना बताऊंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी ये सवा छः इंच लेंथ बना ली है। मैं आपको नाप कर दिखा देती हूँ। इस तरह से देखिए यहाँ तक ये हमारा सवा छः इंच बन गया है। अब इसमें हम चार जगह फली डालकर इसमें घटाई करेंगे। तो हमारे पास जो टोटल फंदे हैं वो हैं 82 यानी बयासी फंदे। तो ये देखिए बयासी फंदे को हम कैसे डिवाइड करेंगे। चार जगह हमें फली बनानी है, एक दो तीन और ये चार जगह आएगी। तो इसमें हम देखिए नौ फंदे बनाएंगे, तीन फंदे का एक करेंगे, फिर सत्रह फंदे बनाएंगे, फिर तीन का एक करेंगे, फिर से सत्रह फंदे बनाएंगे, फिर तीन का एक करेंगे, फिर सत्रह फंदे बनाएंगे, फिर तीन का एक करेंगे। तो लास्ट में हमारे दस फंदे बच जाएंगे। तो इन सभी फंदों का जब हम जोड़ करते हैं तो टोटल हमारे ये 82 यानी बयासी फंदे हो जाते हैं। तो अब देखिए कैसे करेंगे। ये जो इसमें हम बना रहे हैं, चार सिलाइयाँ हम इस कलर से उल्टी सीधी बना रहे हैं और छह सिलाइयाँ इस वाले कलर से उल्टी उल्टी बना रहे हैं। तो इसमें ये पांच सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो चुकी हैं, छठी सिलाई है। और देखिए यहाँ से एक दो तीन चार पाँच और ये छठा इसका हमारा ये डिजाइन है। एक दो तीन चार और ये पांच हमारे इस कलर के डिजाइन पूरे हो गए हैं। तो आप जैसे भी चाहो, आप इंची टेप से नापना चाहो तो इंची टेप से नाप लीजिए और इस तरह से ये डिजाइन गिनकर बनाना चाहो तो वैसे बना लीजिए। अब इसमें हम देखिए नौ फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ और ये नौ। नौ फंदे बुनने के बाद धागे को पीछे करेंगे और यहाँ पर हम तीन फंदे का एक फंदा बनाएंगे जिससे हमारी यहाँ फली आएगी। तो पहले फंदे को छोड़ देंगे, बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, पहले वाले को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे हम पलट के सबसे आगे कर देंगे। अब इन तीनों फंदे को हल्का सा लूज करेंगे और बैक साइड से सिलाई डाल लेंगे और तीन फंदे का हम एक फंदा बना देंगे।
अब देखिए धागे को अपनी तरफ करेंगे और सत्रह फंदे हम उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह और ये सत्रह। सत्रह फंदे बनाने के बाद फिर से हम तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बनाएंगे। तो धागे को पीछे करेंगे और ये देखिए ये जो तीन फंदे हैं इस एक फंदे को छोड़ के बीच वाले फंदे को हम ऐसे लेंगे, पहले वाले को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। अब ये जो बीच वाला फंदा है इसे पलट के हम सबसे आगे कर देंगे। तीनों फंदे को थोड़ा सा लूज करेंगे और बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा बना देंगे। तो एक फली हमारी यहाँ पर आ गई। अब फिर से हम सत्रह फंदे बनाएंगे और एक फली बना देंगे। तो ऐसे करते हुए लास्ट के हमारे दस उल्टे आएंगे। तो दो फली बन गई हैं और दो इसमें और बनेंगे। तो इस सिलाई को आप ऐसे ही पूरा कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पूरी सिलाई में हमने इस तरह से चार जगह तीन का एक करके ये फलियां बनाई है। तो यहाँ पर हमने इसकी छठी सिलाई से इसको शुरू किया है। तो अब उल्टी साइड से हम अपना ये कलर चेंज करेंगे और पूरी सिलाई को उल्टा बुन देंगे। सीधी साइड से फिर से हमें चार जगह पर ऐसे ही तीन का एक करना है। तो हमारे चार जगह फली से फंदे घटते जाएंगे। तो इस सिलाई को आप बुन लीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड से सिलाई को मैंने बुन लिया है। अब सीधी साइड पर देखिए ये जो फली है इसी पर हम फिर से फंदे घटाएंगे। तो जब हमने स्टार्टिंग की थी तो यहाँ पर हमने नौ फंदे बुने थे, तो अब हम यहाँ पर आठ फंदे बनाएंगे। देखिए यहाँ पर ये हमारी सीधी सिलाई बनेगी। तो धागा पीछे करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। अब देखिए ये हमारा तीन का जो एक किया था ये फली है। एक फंदा इधर से लेंगे, एक इधर से लेंगे, तो इन तीन का हमें एक करना है। तो इस बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, पहले को उतारेंगे और बैक साइड से देखिए इस फंदे को ऐसे ले लेंगे। अब ये जो फंदा इसे हम पलट के सबसे आगे कर देंगे। तीनों फंदे को थोड़ा सा लूज करेंगे और पीछे से सिलाई डाल लेंगे और तीन फंदे का यहाँ एक फंदा बना देंगे। अब देखिए एक फंदा इस वाली फली में आ गया है, एक इसका नेक्स्ट वाली फली में जाएगा। तो पहले हमने सत्रह बनाए थे, तो अब हमारे यहाँ पंद्रह फंदे बनाए जाएंगे। तो तीन का एक करने के बाद एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और ये पंद्रह। अब देखिए फिर से हम यहाँ तीन का एक करेंगे तो इस फंदे को छोड़ देंगे, इस फली वाले फंदे को ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। बीच वाले को पलट कर सबसे आगे करेंगे, तीनों फंदों को थोड़ा सा लूज करके बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का एक फंदा यहाँ बना देंगे। फिर से हम पंद्रह फंदे सीधे बनाएँगे और ऐसे ही तीन का एक करेंगे। फिर पंद्रह फंदे बनाएँगे, तीन का एक कर देंगे और लास्ट में हमारे नौ फंदे आएँगे, उनको हम सीधा बुनेंगे। उल्टी साइड से सिलाई पूरी उल्टी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब फिर से हम सीधी साइड पर आ गए हैं और हम यहाँ फली पर फंदे घटाएँगे। तो हर बार ऐसे ही इसमें यहाँ तीन का एक होता जाएगा और हमारे फंदे घटते जाएँगे। तो एक बार फिर से देख लीजिए, यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात फंदे हम सीधे बनाएँगे और यहाँ तीन का एक करेंगे। तो बीच वाले फंदे को ऐसे लेंगे, इसे उतार कर बैक साइड की सिलाई पर कर देंगे और इसे हम पलट के सबसे आगे डाल देंगे। इन तीनों फंदे में थोड़ा सा लूज करके बैक साइड से सिलाई डालेंगे और तीन का हम एक फंदा बना देंगे। अब यहाँ बीच में हमारे तेरह फंदे बुने जाएँगे, फिर हम तीन का एक करेंगे, फिर से तेरह फंदे सीधे बनाएँगे और तीन का एक करेंगे। तो ऐसे करते हुए इस सिलाई को हम बुन देंगे। तो फिर हमारी चार सिलाइयाँ इस कलर की पूरी हो जाएँगी। फिर से हम अपना ये वाला कलर लेंगे और इससे उल्टी साइड की सिलाई को उल्टा बुन देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कलर हमने चेंज करके उल्टी साइड से सिलाई को बना लिया है। अब इस कलर से जैसे हम नीचे से उल्टी उल्टी सिलाइयाँ बुनते आए हैं तो यहाँ भी हम उल्टी ही बुनेंगे। तो अब यहाँ से हमें फिर से घटाई करनी है। एक बार फिर से देख लीजिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छह फंदे इस तरह से हमने उल्टे बनाए। अब धागे को पीछे करेंगे और यहाँ पर हम तीन फंदे का एक करेंगे। तो बीच वाले को लेंगे, इस एक फंदे को उतारेंगे और बैक साइड की सिलाई पर डाल देंगे। इसे पलट के हम सबसे आगे करेंगे और बैक साइड से तीन फंदे में सिलाई डालेंगे और तीन का यहाँ पर एक फंदा बना देंगे। अब देखिए यहाँ पर हम ग्यारह फंदे उल्टे बनाएँगे। धागा अपनी तरफ करेंगे और ग्यारह फंदे उल्टे बुनते जाएँगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस और ये ग्यारह। फिर से हम यहाँ तीन का एक करेंगे, फिर ग्यारह फंदे उल्टे बनाएँगे। ऐसे करते हुए इसे हम बिल्कुल हमारे देखिए एक एक तो ये फली का फंदा बच जाएगा, एक फंदा यहाँ पर आपका एक्स्ट्रा बचेगा और इधर की साइड आपके दो फंदे बचेंगे। तब तक मैं इसको ऐसे ही बुनते जाऊंगी। जैसे ही हमें यहाँ छः सिलाई पूरी हो जाएंगी तो ये वाला कलर चेंज कर देना है, तो मैं इसे बुन लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, लास्ट तक जब हम घटाते हुए आए हैं तो जैसे यहाँ पर सत्रह फंदे थे तो इस फली के और इस फली के बीच में अब एक फंदा है, इसके और इसके बीच में भी एक है, यहाँ लास्ट में दो हैं, यहाँ कोने पर एक है। तो यहाँ भी हम फली बनाएंगे और इन फंदों को घटाएंगे। तो देखिए ये जो हमारा एक फंदा है इसको तो हम ऐसे ही बुन लेंगे और ये जो हमारी फली है इस फंदे को हम सीधा बुनेंगे। अब देखिए ये वाली जो फली है, एक फंदा इधर हो गया, एक इधर हो गया, तो इस फली वाले को ऐसे लेंगे, इसको उतारेंगे और बैक साइड से इसको सिलाई पर डाल लेंगे। इसे हम पलट के आगे कर देंगे और बैक साइड से इन तीन फंदे का यहाँ पर हम एक फंदा बना देंगे। अब देखिएगा ये वाला जो फली का फंदा है इसे हम सीधा बुनेंगे। अब इन तीन का हम एक करेंगे तो इस फली वाले फंदे को ऐसे लेंगे, इसे उतारेंगे, इसको हम बैक साइड की सिलाई पर लेंगे, फली वाले को पलट के सबसे आगे कर देंगे। और यहाँ पर भी अब हम बैक साइड से तीन फंदे का एक फंदा बना देंगे। थोड़ा सा लूज कर लीजिए इनको ताकि तीन का एक आसानी से हो जाए। अब लास्ट का एक फंदा उल्टा। अब देखिए हमारे पास टोटल यहाँ दो, चार और ये छह फंदे हैं। इन छह फंदे का हम यहाँ एक फंदा बना देंगे। तो देखिए आसान तरीका ये होगा कि हम तीन का एक कर देंगे। आप छह फंदे एक साथ लेना चाहो तो छह एक एक फंदे एक साथ भी ले सकती हैं, लेकिन मैंने यहाँ तीन तीन करके जो है घटा दी है। तीन का एक किया, तीन का एक किया और अब ये जो दो बच गए हैं इन दो का एक करके इसके बीच में से ऊन निकाल के इसको पक्का कर देंगे और फिर हम यहाँ पर धागे को दो से तीन बार निकाल के काट देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस Scarf का एक पार्ट हमारा बनके तैयार हो गया है। इस तरह से इसमें हमने घटाई करके और ये राउंड शेप इसकी बना ली है। अब हमें इसका दूसरी साइड का पार्ट तैयार करना है। तो दूसरी साइड का पार्ट बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ये देखिए दस फंदे डाल लिए हैं।
अब इसमें हम सीधी साइड से भी उल्टा बुनेंगे और उल्टी साइड से भी उल्टा बुनेंगे। तो देखिए धागे को इस तरह से अपनी तरफ करना है और उल्टा बुनते हुए ये दस फंदे बना लेने हैं। फिर दूसरी साइड से भी हम ऐसे ही दस फंदे बुनेंगे। तो उल्टा उल्टा बुनते हुए अब इस पट्टी को हम थोड़ा लंबा सा बुन लेंगे। तो आप अपने हिसाब से इसको आठ से दस इंच या पाँच छः इंच जितनी लंबी पट्टी आप ये रखना चाहो, बांधने वाली हम ये डोरी बना रहे हैं, तो जितनी लेंथ आप बनाना चाहो उतनी बना लीजिए। तो मैं इसको थोड़ा सा लंबा बुन लेती हूँ, फिर आगे आपको इसे बुनना बताऊंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने ये 9 इंच लंबी पट्टी बना के तैयार कर ली है। इस पट्टी की लेंथ आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी बना सकती हैं। तो इस तरह से ये पट्टी बनाने के बाद अब इसमें हम एक साइड से फंदे बढ़ाना शुरू करेंगे। तो यहाँ से देखिए नीचे से ऐसे सिलाई डालेंगे एक लूप में और यहाँ पर एक फंदा बढ़ा देंगे। अब ये हमारे जो आगे दस फंदे हैं इनको हम उल्टा बुनकर कंप्लीट कर देंगे। तो यानी एक फंदा बढ़ाने से अब हमारे ये ग्यारह फंदे हो गए हैं। दूसरी साइड पर हमारी जो सिलाई आएगी उसे हम ऐसे ही उल्टा बुन देंगे। तो देखिए अब हम ये दूसरी साइड की सिलाई है, धागा अपनी तरफ करेंगे और इन ग्यारह फंदों को उल्टा बुन देंगे। ये हमारा दोनों तरफ से बिल्कुल एक जैसा ही बन रहा है। तो इन ग्यारह फंदों को बुनने के बाद फिर से हम इस साइड पर आ गए हैं। देखिए आप इसे सीधी कहिए या उल्टी कहिए, दोनों तरफ से ये बिल्कुल एक जैसा ही बन रहा है। तो यहाँ से हम फिर से फंदा बढ़ाएंगे। जब हम यहाँ से बुनना शुरू करेंगे तब हर बार हमें यहाँ पर एक फंदा बढ़ा देना। तो नीचे से लूप उठाई और एक फंदा बढ़ा दिया। आगे हमारे ग्यारह फंदे हुए, उनको हम उल्टा बुन लेंगे। फिर हम दूसरी साइड पर आएंगे तो फिर से उन सभी फंदों को हम उल्टा बुन देंगे। तो ये देखिए यहाँ से भी मैंने उल्टा बुन लिया है। अब फिर से देखिए हम यहाँ से बुनना शुरू करेंगे। तो पहले हम यहाँ पर एक फंदा बढ़ाएंगे, नीचे से देखिए इस तरह से एक लूप में सिलाई डाल लेंगे, एक फंदा हम यहाँ पर बढ़ा देंगे। अब आगे हमारे ये बारह फंदे हैं तो इनको हम ऐसे ही उल्टा बुनेंगे। फिर दूसरी साइड से भी सभी फंदों को उल्टा बुन देंगे। यानी ऐसे ही हमें यहाँ से जब बुनना शुरू करना है तो पहले एक फंदा बढ़ा देना है, फिर आगे के सभी फंदों को उल्टा बुनते जाना है। और ये देखिए जब आप हर बार इस साइड से फंदा बढ़ाएंगी तो ऐसे आपका ये तिरछा पार्ट बनता चला जाएगा और फंदे बढ़ते जाएंगे। और इसमें हम यहाँ से फंदे जब तक बढ़ाएंगे जब तक ये देखिएगा इसको हम इस तरह से नाप कर देखेंगे, ये जो इसकी पट्टी है ये हमारी नीचे आएगी और ये हमारा देखिए यहाँ से सिलना शुरू होगा।
ऐसे ये जाएगा इस तरह से करके। ये हमारे देखिए तिरछी जाएगी, इसको हम यहाँ रखेंगे। अभी ये हमारा यहाँ तक बना है। इसे आप डबल कलर में बनाना चाहो तो डबल कलर में भी बना सकती हैं। और ऐसे ही फंदे बढ़ते बढ़ते ये आपका जाएगा और इसके ये यहाँ तक इसकी लेंथ हो जाएगी। इसमें डबल कलर लगाना हो तो हमें यहीं से जॉइंट करना पड़ेगा और फिर हम इसी तरह से फंदे बढ़ाते हुए इसको बुनते जाएँगे। तो इसमें मैं लगातार फंदे बढ़ाते हुए इसकी जो लेंथ है देखिए यहाँ से लेकर और यहाँ तक आ जाए, इतना मैं इसको बनाऊँगी। तो मैं एक बार इसके फंदे बढ़ा लेती हूँ, फिर मैं आपको इसमें फंदे घटाना बताऊँगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से फंदे बढ़ाते हुए इसकी जो लेंथ है वो मैंने यहाँ से और यहाँ तक पूरी कर ली है। मैं आपको इसे नाप कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिएगा, यहाँ से हमने इसमें फंदे बढ़ाना शुरू किया है। तो यहाँ से जहाँ से आपने फंदे बढ़ाना शुरू किया है, ये वाला हिस्सा यहाँ पर रखिएगा और इस तरीके से आप इसको नाप लीजिएगा। ये देखिए ऐसे, और ये जो देखिए हमने यहाँ पर जो फंदे बंद किए हुए हैं इस तरीके से यहाँ तक हमारा ये पार्ट बनके तैयार हो गया है। अब इसमें हम दो सिलाई बनाएँगे जिसमें फंदा नहीं बढ़ाएँगे, यानी यहाँ से हम फंदे बढ़ाते हैं तो एक सिलाई अब बिना फंदे बढ़ाए यहाँ तक उल्टी बुन लेंगे, फिर ये वाली सिलाई यहाँ तक पूरी कर देंगे। उसके बाद इसमें हम फंदे घटाना शुरू करेंगे। तो जब आपकी ये लेंथ पूरी हो जाए तब आप इस तरह से ये दो सिलाई इसमें ज़रूर बना दीजिए। तो मैं इन दो सिलाइयों को बुन लेती हूँ, फिर इसमें फंदे घटाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए दो सिलाइयाँ मैंने ये बुन ली हैं। दस फंदे मैंने यहाँ पट्टी के लिए थे और तीस फंदे एक एक करके यहाँ साइड से मैंने बढ़ाए हैं। तो यहाँ पर मेरे पास टोटल अब ये चालीस फंदे हैं। और अब ये दो सिलाई उल्टी बुनने के बाद यहाँ से हम फंदे घटाना शुरू करेंगे। जैसे हमने ये बढ़ाए हैं ठीक वैसे ही अब हम घटाते चले जाएँगे। तो यहाँ से दो फंदे का एक करेंगे, पूरी सिलाई को फिर उल्टा बुनते जाएँगे, दूसरी साइड से सिलाई को उल्टा बुन देंगे। फिर जब हम यहाँ पर आएँगे तो फिर से यहाँ पर दो फंदे का एक करेंगे और इन फंदों को इसी तरह से घटाते हुए हम यहाँ तक बुन लेंगे। तीस फंदे बढ़ाए हैं, तीस ही फंदे हमें घटाने हैं। जब इसमें दस फंदे बच जाएँगे तो फिर उन दस फंदों से हम इसी तरह की पट्टी बुनेंगे। जितनी लंबी पट्टी हमने ये बनाई है सेम उतनी ही हम आगे बुन देंगे। तो अब आप इसमें ऐसे ही लगातार यहाँ से दो का एक करते जाइए, फिर उल्टी साइड की सिलाई को बुन के फिर से यहीं से दो का एक कीजिए। दस फंदे रहने पर आप सेम साइज की पट्टी बुन के तैयार कर लीजिए। तो मैं भी अब इसे पूरा कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसे सीलना बताऊंगी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से ये बैक साइड का पार्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हमें इसकी सिलाई करनी है। तो ये देखिए, सिलाई करने के लिए इस तरह से ये वाला तो हमारा दोनों तरफ से बिल्कुल एक जैसा है और इसका जो सीधा हिस्सा है ऐसे लेंगे यहाँ पर और बीच में एक सेफ्टी पिन लगा देंगे, ताकि जब हम इसकी सिलाई करें तो ये जो इसका बीच का सिरा है और ये वाला ठीक बीच का सिरा है, ये यहाँ से ऊपर नीचे ना हो, इसकी सिलाई बिल्कुल अच्छे से हो जाए। तो इस तरीके से आप यहाँ पर एक सेफ्टी पिन लगा दीजिए और अब सुई में धागा डाल लीजिए। ये देखिएगा, जैसे हमने यहाँ से फंदे बढ़ाना शुरू किया था, यहाँ से आप इसको सीलना शुरू कीजिए और बारीक बारीक टाँके लगाते हुए यहाँ तक इसकी सिलाई कर दीजिए और फिर ऐसे सीलते हुए इसे हम देखिए यहाँ तक सील देंगे। तो मैं इसकी इस तरह से सिलाई कर लेती हूँ, फिर मैं आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। ये देखिए, मैं आपको इसे थोड़ा सा सील कर भी दिखा देती हूँ ताकि आपको कोई दिक्कत ना आए। तो देखिए, यहाँ से बिल्कुल इसके कोने में ऐसे सुई डालेंगे और यहाँ पर सबसे पहले तो हम ये जो सुई में धागा डाला है इसे अटैच करेंगे, एक दो नोट लगाएंगे। तो ये देखिए, नोट लगा के इसे मैंने पक्का कर दिया है। अब एक से दो बार हम ऐसे ही यहाँ पर सुई को निकालेंगे, देखिए ऐसे, ताकि यहाँ से ये बिल्कुल पक्का हो जाए और यहाँ से इसकी सिलाई खुलने ना पाए। तो ऐसे लीजिए और इसे पक्का कर दीजिए। फिर से आप एक बार निकाल दीजिए ताकि यहाँ से बिल्कुल इसकी मजबूत सिलाई हो जाए। ये देखिए, ऐसे करके सुई को हम इसके बीच में से निकालेंगे और ये हमारा यहाँ से बिल्कुल टाइट इसका जोड़ मिल गया है। अब हम जो इसकी सिलाई करेंगे, देखिए इस तरह से सुई डालेंगे, एक एक फंदा जो हमारा एज स्टिच होता है उसको लेंगे, एक इधर से एक इधर से, ज़्यादा मोटी सिलाई नहीं होने देंगे। ऐसे सुई को डालेंगे और यहाँ से इसे हम देखिए ऐसे करके निकाल देंगे। और ये देखिए यहाँ से मोटी सिलाई नहीं बनेगी और फिनिशिंग बहुत अच्छी आएगी। एक तो हम धागे को ऐसे खींचते, ऐसे नहीं खींचना, इसको ऐसे रखना है। अब जहाँ पर ये धागा निकला है इसके बैक साइड से सुई को हम ऐसे डालेंगे बिल्कुल एक एक फंदे के अंदर से, और जहाँ पर धागा निकला हुआ है इसके आगे वाले सिरे पर ऐसे हम सुई को निकाल देंगे। ये देखिए ऐसे हो गया। फिर से जहाँ पर धागा निकला है पीछे वाली साइड ऐसे सुई डालेंगे और जहाँ पर ये धागा है इसके अगले हिस्से पर देखिए ऐसे करके हम सुई को निकाल देंगे।
और इसको हम हर बार ऐसे करेंगे, ऐसे नहीं खींचेंगे, ऐसे खींचेंगे। फिर से जहाँ धागा निकला है उसकी बैक साइड पर सुई डालेंगे और अगले वाले सिरे से थोड़ा सा आगे हम ऐसे करके इस सुई को निकाल देंगे। तो बस ऐसे ही अब इसकी हमें यहाँ तक, फिर यहाँ से यहाँ तक इसकी सिलाई कर देनी है और यहाँ पर भी तीन चार बार ऐसे ही सुई को निकाल के धागा पक्का करके काट देना है। तो मैं इसे सील लेती हूँ। आप भी इसी तरह से इसकी सिलाई कर लीजिए, सील के आपको इसकी फाइनल लुक दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप सब देख सकते हो स्कार्फ की सिलाई कंप्लीट हो गई है। बहुत ही प्यारी सी हमारी स्कार्फ बन के तैयार हो गई है। बनाने में बहुत ही आसान है, पहनने में बहुत ही कंफर्टेबल है। अगर आपको ये स्कार्फ पसंद आई हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो, तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.